जय श्री कृष्णा दोस्तों, आप सभी को सावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। ओम नमः शिवाय। जैसे कि सावन महीने का पहला सोमवार, जी हाँ, 10 जुलाई को पड़ रहा है। इस दिन आप करिए छोटा सा अचूक सा उपाय। अगर अपने घर में सुख समृद्धि चाहते हैं, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं, माँ लक्ष्मी आपके घर में स्थिर रूप से वास करे, भगवान शिव शंकर आपको आशीर्वाद दें, आपके जीवन के हर संकट हर कष्ट दूर हो सके, तो इस सोमवार के दिन ज़रूर से ज़रूर ये उपाय करें। इसलिए कि इस दिन Somwar ki astmi भी है, साथ में सावन का पहला सोमवार है। तो आपने करना क्या है, सबसे पहले सुबह उठ जाइए, स्नान आदि करने के बाद आपके घर के आसपास जो भी शिव मंदिर है आपने वहाँ जाना है। आपको कुछ चीज़ें लेके जानी है, उसे आप ध्यान से सुन लीजिए, समझ लीजिए। वीडियो बिल्कुल स्किप मत करिएगा, जिससे कि आपको यह उपाय समझ नहीं आएगा। तो आपने करना क्या है, 5 बेलपत्र चाहिए। ध्यान से सुन लीजिए, बेलपत्र कटे फटे नहीं होंगे, साफ सुथरे बेलपत्र लेंगे। 5 बेलपत्र लेंगे, 5 आपको सफ़ेद रंग के फूल चाहिए, 5 आपको ध्रुवा की गांठें चाहिए और 5 आपको चाहिए लौंग, फूल वाली होनी चाहिए, टूटी फूटी ना हो, और 5 आपको अक्षत चावल के दाने चाहिए। एक लोटा जल लेंगे, उसमें कुछ बूंदे गंगा जल की ज़रूर डाल लें। उसके बाद चले जाएं आप शिव शंकर के पास, अपने शिवालय में, घर के आसपास जो भी शिव मंदिर है वहां जाएं। अब आपने करना क्या है, एक बेलपत्र, एक फूल, एक लौंग, एक अक्षत और एक ध्रुवा की गांठ, ये पांचों चीजें लेके आपने ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए भगवान शिव शंकर के ऊपर अर्पण कर देना है और एक लोटा जल साथ में अर्पण करना है। फिर आपने इसी तरह ये पांचों चीजें फिर लेनी है, दूसरी बार भगवान शिव शंकर पर अर्पण करनी है, ओम नमः शिवाय का जाप करना है और एक लोटा जल चढ़ाना है। ये प्रक्रिया आपने पूरी 5 बारी करनी है। पांचों चीजें 5 बारी आप ऐसे चढ़ाएंगे और एक लोटा जल चढ़ाते जाएंगे हर बारी। तो इस तरह से हो जाएगा आपके 5 लोटा जल और सारी चीजें 5 चीजें हैं, 5 बारी आपने चढ़ानी है। भगवान शिव शंकर पर अर्पण करते जाएंगे हर बारी पांचों चीजों को और एक लोटा जल अर्पण करेंगे, फिर ओम नमः शिवाय का जाप करेंगे और फिर इस तरह से चढ़ाएंगे। इस तरह से आप पांचों चीजों को चढ़ा देंगे और वहीं बैठ के आपने फिर कपूर जरूर जलाना है, कपूर से आरती करनी है भगवान शिव शंकर की। और फिर वहीं बैठ के 108 बार आपने ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना है और प्रार्थना करनी है झोली फैला के। आपने ये बोलना है कि हे भगवान, मैं गरीब हूँ या आपकी जो भी परेशानी है आपने सिर्फ भगवान शिव शंकर से ही मांगना है। आपके घर में अगर पैसों की तंगी है, दुकान नहीं चल रही है, व्यापार बिल्कुल ठप हो चुका है, पैसा बिल्कुल कहीं से नहीं आ रहा है, समस्याएं बहुत ज़्यादा है, संकट दूर नहीं हो पा रहे, आप अपनी झोली फैलाएं, फैला के भगवान शिव शंकर से प्रार्थना करें और बोलें कि हे भगवान मेरे जीवन की समस्या आप दूर करें। छोटा सा ये उपाय है, ज़रूर से ज़रूर इस दिन सावन के पहले सोमवार के दिन अवश्य करें। अगर जो लोग नहीं कर पाए हैं तो कोई बात नहीं, आप दूसरे सोमवार वाले दिन भी इस उपाय को कर सकते हैं। और संभव हो सके तो सावन के जो आठ के आठ सोमवार पड़ रहे हैं, आप आठों सोमवार पे ये छोटा सा उपाय ज़रूर करें। इस उपाय को करने से आपका घर धन धान्य होगा, माँ लक्ष्मी कृपा दृष्टि होगी, आपके घर में माँ लक्ष्मी का स्थिर वास होगा और भगवान शिव शंकर का आशीर्वाद प्राप्त होगा, भगवान श्री हरि विष्णु का भी आशीर्वाद प्राप्त होगा, आपके जीवन के हर संकट कष्ट दूर हो जाएंगे। छोटा सा उपाय है, ज़रूर से ज़रूर करिए। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें कि जिससे कि सबका भला हो सके। दूसरा उपाय जो आपने करना है क्या है, आप शिवालय जो भी मंदिर आप जा रहे हो उस मंदिर में आप ढूंढ लीजिए बेलपत्र का पौधा, पेड़ जो भी आपको मिल जाए। अगर वहां नहीं मिल पा रहा, आपके घर के आसपास जो भी मिले पेड़ बेलपत्र का, वहां नहीं, अगर आपके घर के अंदर आपने लगा रखा है तो आप वहां पे भी इस उपाय को कर सकते हैं। आपको संध्या के समय सूर्य अस्त के बाद जाना है बेलपत्र के पेड़ या वृक्ष पौधे के पास में। एक मिट्टी का दीपक लेके जाएंगे, शुद्ध देसी घी डालेंगे उसके अंदर और साथ में उसके अंदर एक लौंग फूल वाली डालेंगे। बाती लंबी नहीं बनाएंगे, गोल बाती बनाएंगे। गोल बाती बना के आप वृक्ष के बेलपत्र वृक्ष के पास चले जाएं या दीपक प्रज्वलित करें और माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करें कि आपके घर में वह स्थिर वास करें। जो भी पैसों की तंगी या परेशानी है वो सारी दूर हो जाए। छोटा सा ये उपाय है, ज़रूर से ज़रूर आप सोमवार के सावन का जो पहला सोमवार है इस दिन ये उपाय ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मुझे आगे दीजिए, फिर आऊँगी इस तरह की जानकारी के साथ में। जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय, घर घर महादेव, हर हर महादेव।